जुने धरी साब जिस कथित शिवलिंग जिस फवारा आप कह रहे हैं कि साब वो सिंपल फवारा है हिंदू पक्ष कह रहा है कि वो शिवलिंग है अगर वो चाहता कि ये पता चल जाया कि ये फवारा है ये शिवलिंग है तो इसकी जांच की कोई तकनीक प्रकृरिया तो होग सबसे पहली चीज तो historical facts की जहां तक बात है उसको हमें समझना चाहिए ये इल्जाम है कि औरंगजेब ने उस मंदिर को तोड़ करके बनवाया है मैं आपको एक जानकारी देना चाहता हूँ कि 1707 ईसवी में औरंगजेब मर गया और उसके बाद 1735 में उसके जो जानशीन थे उत्रधिकारी थे कमजोर थे 1735 में इन दौर की महारानी अहलिया बाई होलकर ने काशी विश्वनात मंदिर की अस्थापना की वहाँ पर ठीक है अब नमबर दो 1829 और 30 में वालियार की महारानी बेजा बाई ने ग्यानवापी परिशर में मंदब बनवाया और फिर महाराजा नैपाल ने नंदी जी की अस्थापना की अब आपको मैं एक चीज़ जरूर बताना चाहता हूँ कि जब ये कमजोर हो चुके थे और दूसरी तो फिर अनिला जी अब मुझे पूरी बात कप्लेट आलमगिरी की बात होती है अब मुझे पूरी बात कहने दें जिन्होंने जिक्र किया कि और अंग्जेब ने कितने मंदिरों को तोड़ा था तर आप इर्फान हभीब को मानेंगे या नहीं मानेंगे कर देंगे तो इतियास कार नहीं है उन्होंने भी खुद कहा है कि हां मंदिर तोड़ा गया और साथ साथ उन्होंने ये भी कहा कि जो गल्ती उस वक्त और अंग्जेब ने की थी क्या उसको दोराया जाएगा क्या सथिता तो ये हैं कि जब इसलामिक आकरम अकरांतों ने आकर हमारे राष्टबर हमला किया और यहां आपर आकर बस गए इन शुरू से लेकर, स्लेव डाइनस्टी से लेकर, मुगल काल तक, इन लोगों ने अनेकों अनेक हमारे मंदिर तोड़े, हमने बनाए फिर इनों ने तोड़े, मस्जिदें वहाँ पे बना दी गई, अगर मैं यह कहती हूँ, अयोद्या काशी मत्रा, जूट है तो इनके करती हूँ, पुझी, हमारे सकंद पुरान में जिकर है, तो यानि कि हमारे गरंथ भी छूटे हो गया, इतियाहार भी जूटा हो गया, इसाई भी जूटा हो गया, सबस्क्राइब जूटी माक्साब पार्णी जो है, महां जाईए पूजा करिए, आपको तो मजीद पूजा पूजा करनी चाहिए, सबके समाच के लोगों को साथ लेकर साथ चलना चाहिए, सबके कॉंफिडेंश जीतना चाहिए, और आप जो लगतार जो है, आप एक बारे मंदिरों के ओपर यहां पना हजट आते हैं, बिल्कोल नहीं होगा, सारे एविदेंस से परे साथ हैं, बार आपने अभी कहा कि भारत हिंदू का था, बट एट प्रेजेंट अगर हम देखे तो भारत एक विवितुता पूर्ण वाला देश है, यहां पर विविन्न धरम जाती, वेवसे आती के लोग रहते, इतनी विविन्नताओं के बात, जिब हम साथ रहते हैं, तो आकर इतनी जहां जो पढ़ाया गया है, बिल्कुल गलत तोड मरोड के पढ़ाया गया, सबसे पहली बात, 1947 में जहां कम से कम 3-4 लाख लोग मरे थे, क्यों मरे थे, क्योंकि इस राष्ट के दो टुकडे हुए थे, क्योंकि मुस्लिम लीग जो है, अपने धरम का अलग राष्टर चाह अपने कहा जैसे, तो आपको पूजा क्यों मस्जिद में करनी है, आपके पास तो मंदिर है वहाँ पे उस पे क्यों नहीं कर रही हैं? अरे साहब आपको कुछ बिटा पता है, थोड़ा पढ़लिक कर आया करो, आपको पता है, नंदी जी जो है, नंदी जो वहाँ पर है, आप जाकर देखिए, एकलोते नंदी ऐसे हैं, जिनका मुह मस्जिद की तरफ है, आपने आज तक एक भी नंदी देखा है, कि जो भगवान शिव की तरफ उसका मुह ना हो, अरे एक, पता ही नहीं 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 पता हूँ, आपने बहुत अच्छा पता है, यह कह रहे हैं, तो शिव तो हर जगा विराजमान है, फिर मस्जीद की जगाई क्यों चाहिए? क्यों, इसका मतलब जो हमारे सदिस्थान हैं हम छोड़ दें, आपके मासा पिला है, आप प्यार करते हो उनको, अमितोष पारिक भी हमारे साथ जुड़े हुए, अमितोष पारिक, विश्व हिंदु परिशत के प्रवक्ता, अमितोष जी, ने, यह मामला, इस डिबेट में ऐसा लग रहा है कि मामला राजनितिक मुद्दा हो गया, कहा जा रहा है कि हिंदु मुसल्मान में बाटो, इस मामले के जरीए और अपनी राजनितिक है, यह आर्स्था का मामला है, धार्मिक मुद्दा राजनितिक है, ने, प्रत्युष जी, ऐसा क्यों होता है कि हिंदु पटनी आवाज बटता है तो वह मामले सारे राजनितीक हो जाते, political turn हो जाते है, कोट के अंदर में मामला गया, places of worship act ली, कोई applicability इसके अंदर में यह नहीं सक्शन 3 की है, नहीं सक्शन 4 की है लिमीटेशन है को पुज़ा सुनेट से रहो खराए है अधिकार रोका गया तब राजविती नहीं दिखी इन लोग को मंदिर तोड़ के मजज़ित बना दी तब इनको कुछ समझ नहीं है और यह बात करते हैं आप प्रूफ कि तो मैं आपको प्रूफ देता हूँ मज़िर आलमगिरी में एप्रेल 9-60-69 का विवरंट दे रखा है कि और अधिश दिये अपने सारे गवरनर्स को कि सारे मंदिर तोड़ दिये जाए उसके बाद गैज़ेटेर के अंदर में लिखावाए पेश नंबर 59 में लिखा है कि काशी के अंदर में वारानसी को तोड़ा जाए जानिया ओथर है जिनाप रभा सुरी 1332 AD का विवरंट देता है डिस्टिम्यूश फोर डिस्ट्रिक्स ऑव वारानसी जिसमें काशी का अलग से विवरंट दे रखा है सकंद पुरान में बात कर लेते हैं 17 श्लोक के अंदर में क्या कहता है इती ग्यानना ममुद्रतम ग्यानवापिक शौनातम मैं ग्यान वापिक से ही पूरा हो जाए और जब आप लोग ग्यान की बात ही नहीं करते है तो ग्यान वापिक तो संस्क्रिट शब्द था आपके तो उसमें आना ही नीचे था एसाई सर्वे होता है दौरजा दो में तो यह लोग भाग खड़े हो जाते हैं रोकने के एसाई सर्वे को और यहां आके बात करते हैं हर एविडेंस की बात हो रही है कि कोट के मध्यम से लड़ा गया है बाबरी की लड़ाई हो टाचे की या ग्यान कुणा पर की हिंदू ने हमेशा कोट के तेरफ से लड़ा गया है क्यों ऐसा होता है प्रत्युशी जब क्लेम नहीं होते हैं अगर अनुमत की बात कर लेंगे ये लेकिन जहां पर मंदित ओलके मध्यद बनाते हैं और ये इस्लामिस स्कॉलर आपारे साथ बैठे वे इनने 1707 का विवर्ण दिया तो 1664 के अंदर में जब इन्वेट कराता हू 69 में जब ये पहले ही नहंगों से हार चुके थे और पहली हार निकाशा शिक्सी 9 में जब दोनों पक्षों की दलिल सुन ली है अब कोट को फैसला सुनाना है और गाना जा रहा है कि आज ये फैसला आ सकता है शाम चार बजे के पहले तक अब जो भी फैसला आएगा उसके दोनों पक्षों के आजादी होगी कि वो उपरी अदालत में उसे चैलेंज करें लेकिन लोगों की दिल्चस्पी इसी बात पर है और लोग भी जानना चाहते हैं कि आज कोट का फैसला क्या आने वाला है बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का हमारे साथ इस बहस में झालत में जुटिस।